नमस्कार दोस्तों, audiobook चैनल में आपका स्वागत है। आज के चित्रकार हैं g r santosh। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक अनुरोध है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें। कला से संबंधित वीडियो हम लाते रहेंगे। तांत्रिक चित्रकार के रूप में चर्चित गुलाम रसूल संतोष का जन्म वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में श्रीनगर, कश्मीर में हुआ। इनके पिता पुलिस विभाग में कार्यरत थे। बाल्यकाल से ही इन्हें चित्रकला में रुचि थी। पंद्रह वर्ष की आयु में दसवीं कक्षा की पढ़ाई पूर्ण करके उन्होंने पढ़ाई को त्याग दिया और साइन बोर्ड व दीवारें चित्रित करने लगे। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में संतोष बम्बई के चित्रकार सैयद हैदर रजा के संपर्क में आए व सन उन्नीस सौ पचास में कश्मीरी कलाकारों का प्रगतिशील ग्रुप बनाने में महती भूमिका निभाई, जिसमें रजा एवं हरि अंबादास गाड़े भी थे। सन उन्नीस सौ तिरपन में आपने अपने चित्रों का प्रथम एकल प्रदर्शन श्रीनगर में किया। सन उन्नीस सौ चौवन में इन्हें भारत सरकार की छात्रवृत्ति मिली एवं ये एन एस बेंद्रे के निर्देशन में बड़ौदा में चित्रकला की शिक्षा प्राप्त करने चले गए। वहां इन्होंने आकृतिमूलिकता, आदमी और जिस्म का अध्ययन किया व तैल माध्यम को गंभीरता से सीखा। साथ ही जल रंगों में भी चित्रण करते रहे। इससे पहले संतोष चित्रांकन, बुनाई और पेपरमेशी के काम किया करते थे। उन्नीस सौ अट्ठावन में दिल्ली में संतोष के मुर्गों की प्रदर्शनी हुई। उन्नीस सौ साठ के आसपास प्रदर्शनी में संतोष ने खड़ी अथवा लेटी हुई अनावृताओं के तथा लगभग अमूर्त संयोजनों में ग्रामीण दृश्यों एवं जीवन के चित्र प्रदर्शित किए। इन चित्रों में घनवाद व अभिव्यंजनावाद का समन्वित रूप परिलक्षित होता है। इनमें रंग संगति संवेदनायुक्त, रेखांकन शुद्ध व लयात्मकता है। संतोष की कला से धीरे धीरे रूप अदृश्य होने लगा व संपूर्ण चित्र का महत्व बढ़ने लगा। इनकी कला में धीरे धीरे केवल तात्विक साररूप चिन्ह प्रकट होने लगे। इस प्रकार संतोष अमूर्त शैली की ओर प्रवृत्त होते चले गए। साठ के दशक के उत्तरार्ध में संतोष ने काव्यात्मक दृष्टिकोण में काम करते हुए आकृतियों का सरलीकरण किया। संतोष ने काफी मनन के पश्चात अपने चित्रण का फॉर्मेट बनाया। उनके चित्रों में चारों ओर एक हाशिया होता था जो मिनिएचर चित्रों से आया। वो दो तरह के परिप्रेक्ष्य काम में लाते थे, एक अपना जो क्षैतिज होता है और चित्र के निचले भाग में होता है, दूसरा विहंगम जो ऊर्ध्व होता है वह चित्र के ऊपरी भाग में होता है। संतोष के चित्रों का तल सपाट होते हुए भी एक तरलता का अनुभव होता है। अमूर्त रूप प्रकाश, अंधकार की क्रीड़ा व रंगों के प्रभाव को उत्पन्न करते हैं व चित्र में गंभीर रहस्य का अनुभव होता है। इन चित्रों में गुलाम रसूल के जन्म स्थान कश्मीर का प्रभाव हिमालय के नीले, भूरे बादामी तथा श्वेत रंगों में परिलक्षित होता है।
संतोष ने पहले टेक्सचर का कोई ध्यान नहीं रखा, परंतु बाद में इनके चित्रों में यह बहुत महत्वपूर्ण हो गया। रंग की परतों पर परतें बढ़ती थी व रंग परिपक्व हो जाते थे, उनमें से एक आभा निकलने लगती। संतोष तैल रंगों में शहद की मक्खी के छत्ते से निकाला हुआ मोम पिघलाकर लगाते थे, जिससे चित्रों में चमक आ जाती थी। संतोष के प्रमुख चित्रों में मैं संतोष हूँ, आपको क्या दिखता हूँ, अनटाइटल्ड, इंदिरा गांधी की छवि, रूप अग्नि आदि हैं। सन उन्नीस सौ तिरपन से संतोष ने अपने चित्रों के करीब तीस एकल प्रदर्शन किए, जिनमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यूएसए, हांगकांग और सिंगापुर प्रमुख हैं। उनके चित्र सन उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर के साओ पाउलो, उन्नीस सौ अड़सठ, अठहत्तर में त्रिनाले भारत, उन्नीस सौ चौरासी में कंटेम्पेररी इंडियन art और National Gallery of Modern Art, New Delhi और उन्नीस सौ छियासी के नियो तंत्र कला यूसीएलए लॉस एंजल्स में प्रदर्शित हुए। संतोष को उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ चौंसठ तथा उन्नीस सौ तिहत्तर में ललित कला अकादमी का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ पचहत्तर में इन्हें पद्मश्री से भी विभूषित किया गया। उन्नीस सौ चौरासी में नई दिल्ली में वर्ष का कलाकार का पुरस्कार मिला। तंत्र मंत्र कला के इस प्रमुख चित्रकार का निधन 10 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को दिल्ली में हुआ। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।